Hi friends, back pain series के 9th episode में आज हम बात करेंगे L4 L5 S1 disc bulge या प्रोलैप्स डिस्क या herniated disc के बारे में। क्या आपको कमर में दर्द के साथ साथ पैरों में भी दर्द महसूस होता है? जब भी आप करवट लेते हैं या सुबह सो के उठते हैं तब आपको दर्द महसूस होता है। जब आप चलने लगते हैं तो आपके पैरों में दर्द होता है, पैरों में झनझनाहट, पैरों में सुन्नपन महसूस होता है। क्या आपको ऐसा लगता है कि हमारे कदम छोटे पड़ रहे हैं? इन सब दिक्कतों से आप परेशान हो जाते हैं तो आप दर्द की दवा खाते हैं, दर्द का तेल लगाते हैं और कोई जेल लगाते हैं, लेकिन जब तक इसका असर रहता है तब तक तो आपको आराम रहता है, लेकिन जैसे ही इसका असर खत्म होता है कंडीशन जस के तस वैसे ही फिर हो जाती है। तो आपको इसमें क्या करना चाहिए? तो आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम कुछ एडवांस लेवल की और बेसिक लेवल की और बहुत ही आसान एक्सरसाइज बताएंगे, जिसको आप अगर हफ्ता 10 दिन तक करते हैं, प्रॉपर वे में करते हैं, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो मैं doctor Zeeshan Ali, Physiovedic clinic Lucknow से। चलिए अब हम आपको एक्सरसाइज बताते हैं। एक्सरसाइज करने से पहले आप अपने कमर की अच्छी तरह से सिकाई कर लीजिए। अगर आपके थाइज में दर्द होता है तो थाइज की सिकाई कर लीजिए, और अगर पिंडलियों में दर्द होता है तो पिंडलियों की भी सिकाई आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप वार्म अप कर लीजिए, इस तरह से अपनी उंगलियों को चलाइए 1 मिनट तक और अपने पंजे को इस तरह से ऐसे कर लीजिए। इस एक्सरसाइज को करने से आप एक्सरसाइज के लिए तैयार होंगे। तो आपको सबसे पहली एक्सरसाइज करनी है पेरिफॉर्मिस स्ट्रेच। इसके लिए आप अपने दोनों पैरों को इस तरह से मोड़ लीजिए और मानिए कि आपका इस पैर में दर्द है तो आप सबसे पहले इसी पैर से शुरुआत करिए। तो आप अपने इस पैर को दूसरे पैर पे इस तरह से ऐसे रख लीजिए और अपने दोनों हाथों की उंगलियों को इस तरह से लॉक करके और धीरे से चेस्ट की तरफ लाने की कोशिश करिए। तो आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छा स्ट्रेच फील होगा, क्योंकि दर्द होने से यहाँ की मसल्स जो होती है वो काफ़ी टाइट हो जाती है, तो उसको रिलैक्स करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो जब आप इसको इस तरह से खींचेंगे तो ये रिलैक्स होंगी। तो आपको दूसरे पैर के भी इस तरह से ऐसे करनी है, ऐसे करिए और नीचे लाइए और फिर छोड़िए। तो इस एक्सरसाइज को जब आप करेंगे तो बहुत ही अच्छा आपको आराम मिलेगा और रिलैक्सेशन फील होगा। इस एक्सरसाइज को आप 10 से 15 बार करिए और दिन में अगर आप 2 बार करते हैं तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। दूसरी एक्सरसाइज हम करेंगे पेल्विक टिल्ट एक्सरसाइज। इसके लिए आप अपने टमी को थोड़ा सा टक करके, पेट को अंदर की तरफ करके और अपने हिप को थोड़ा सा ऐसे उठाना है। आपको हिप ब्रीजिंग एक्सरसाइज नहीं करनी है ऐसे, बल्कि थोड़ा सा पेट को अंदर करके और अपने हिप को थोड़ा सा उठाना है। तो जब आप इस एक्सरसाइज को करेंगे तो जो गैप कम हो गया है, डिस्क में जो गैप कम हो गया जिसकी वजह से नस दब रही है, तो वो गैप जो है बढ़ेगा। जब गैप बढ़ेगा तो जो नस दब रही है वो वहाँ से रिलीज होगी। तो आपको थोड़ा सा अपने हिप को थोड़ा सा ऐसे उठाना है और 5 सेकंड तक होल्ड रखना है। 1 2 3 4 5, फिर रिलैक्स। फिर पेट अंदर करके और हिप को थोड़ा सा उठाना है, 1 2 3 4 5, फिर रिलैक्स। इस एक्सरसाइज को आप 10 से 15 बार करिए और दिन में 2 बार आप कर सकते हैं। तीसरी एक्सरसाइज हम करेंगे हिप ब्रिजिंग एक्सरसाइज। तो आप अपने कमर को इस तरह से उठाइए और 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, फिर नीचे। इस एक्सरसाइज को करने से जो आपकी हिप की मांसपेशियां हैं, जो आपके कूल्हे के आसपास की मांसपेशियां हैं, वो मजबूत होंगी, क्योंकि जब ये लूज पड़ जाती हैं तो इसकी वजह से भी आपको दर्द होता है कमर में और डिस्क में बल्जिंग होने के चांसेस भी रहते हैं। तो आपको इसको मजबूत करना भी, स्ट्रेंथ करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप अपने कमर को इस तरह से उठाइए और 10 तक गिनती गिनिए और फिर रिलैक्स। इस एक्सरसाइज को आप 15 से 20 बार करिए शुरू में, फिर जब आपकी हैबिट बन जाएगी तो नंबर ऑफ काउंट आप बढ़ा दीजिएगा और दिन में 2 बार आप कर सकते हैं। चौथी एक्सरसाइज हम करेंगे स्पाइनल एक्सटेंशन एक्सरसाइज। उसके लिए आप इस तरह से ऐसे लेट जाइए पेट के बल और अपने हाथ को ऐसे बेड पे ऐसे रख लीजिए और अपने कोहनी को भी ऐसे बेड के लेवल में कर लीजिए। फिर अपने चेस्ट को ऐसे उठाइए और गर्दन को भी आपको उठाना है। गर्दन ऐसे नहीं रहना चाहिए, गर्दन ऊपर की तरफ ऐसे रहना चाहिए। तो जब आप इस एक्सरसाइज को करेंगे तो जो गैप कम हो गया है, जिसकी वजह से नस दब रही है, वो गैप जो है बढ़ेगा। जब गैप बढ़ेगा तो जो दर्द नीचे की तरफ जा रहा है वो कम होगा। शुरुआत में आपको इस तरह से ऐसे करनी है। जब आपकी हैबिट बन जाएगी 2-3 दिन में, फिर आप इस एक्सरसाइज को इस तरह से ऐसे करिएगा तो आपको और ज़्यादा आपको डिस्क में जो गैप कम हो गया है और ज़्यादा बढ़ेगा। तो आपको जब गैप बढ़ेगा तो आपको और ज़्यादा आपको आराम मिलेगा। अगर आपकी हैबिट बन जाती है तो आप यहाँ पे 5 सेकंड तक रोक भी सकते हैं, 1 2 3 4 5, फिर रिलैक्स। इस एक्सरसाइज को आप 10 से 15 बार करिए और दिन में आप 2 बार कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट एक्सरसाइज हम करेंगे, उसमें आप अपने हाथ को इस तरह से रख लीजिए और अपने पैर को इस तरह से ऐसे उठाइए और यहाँ पे आप 5 सेकंड तक होल्ड रखिए, 1 2 3 4 5, फिर नीचे। फिर दूसरे पैर को भी इस तरह से करनी है, 1 2 3 4 5, फिर रिलैक्स। इस एक्सरसाइज को करने से जो थाइस की मसल्स है वो स्ट्रांग होंगी। इसके स्ट्रांग होने से भी जो दर्द नीचे की तरफ जा रहा है वो नहीं होगा। तो आपको ये 5 एक्सरसाइज अगर आप हफ्ता 10 दिन करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसके बाद हम आपको एक बोनस एक्सरसाइज बताएंगे, वो एक्सरसाइज भी अगर आप करते हैं तो और ज़्यादा आपको फायदा मिलेगा। कुछ लोगों का सवाल होता है कि क्या हमको कमर दर्द में, शियाटिका में या डिस्क बल्जिंग में हमको मालिश करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए।
तो इसका जवाब यह है कि आप इसमें मालिश बिल्कुल भी ना करिए, क्योंकि अगर आप मालिश करेंगे तो जर्क लगने के, झटका लगने के चांसेस रहेंगे, जिससे कंडीशन और ज़्यादा बिगड़ जाएगी, दर्द और ज़्यादा बढ़ जाएगा। जब आपका दर्द ठीक हो जाए तो आप हफ्ते में या महीने में एक बार मसाज किसी प्रोफेशनल से ले सकते हैं और आप हल्के हल्के हाथों से रब कर सकते हैं कोई ऑयल या कोई जेल, लेकिन मालिश करना इसमें नुकसानदेह हो सकता है। कुछ लोगों का काम एक पोजीशन में बहुत देर देर तक बैठे रहने का होता है और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खड़े होकर काम करते हैं, आगे झुक के काम करते हैं। तो उनके लिए एक बोनस एक्सरसाइज ये है कि वो कुछ कुछ देर पे ये एक्सरसाइज करते रहें, हर घंटे पे ये एक्सरसाइज करते रहें। तो अपने हाथ को इस तरह से रखिए और पीछे की तरफ ऐसे जाइए और फिर आगे होइए, फिर पीछे की तरफ ऐसे जाइए और फिर धीरे से ऊपर आइए। आपको ऐसे ऐसे नहीं करना है, बल्कि बहुत धीरे से आपको पीछे जाना है और बहुत धीरे से आपको सीधा होना है। इस एक्सरसाइज को जब आप रेगुलर करेंगे, अगर आप हफ्ता 10 दिन इसको करते हैं तो आपको बैक पेन में और जो पॉस्चर की वजह से दर्द हो रहा है आपके कमर में, उसमें बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। और जिन लोगों का दर्द जो है नीचे की तरफ जा रहा है, पैरों में जा रहा है, उनको भी बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। आप इस एक्सरसाइज को हर 2-3 घंटे पे ज़रूर करिए। कुछ लोगों को एक्सरसाइज करने के बाद भी आराम नहीं मिलता है, क्योंकि वो गलतियां करते हैं और उसमें वो बेल्ट नहीं लगाते हैं, गलत तरीके की बेल्ट लगाते हैं, गलत साइज़ की बेल्ट लगाते हैं। तो वो क्या गलतियां करते हैं और कौन सी बेल्ट हमको लगानी चाहिए, तो ये दोनों वीडियो आप जाकर ज़रूर देखिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर आपके कुछ सवाल हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए या व्हाट्सअप करके भी आप हमसे पूछ सकते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, जिससे हेल्थ रिलेटेड वीडियोस आपको मिलती रहें। Thank you very much.